अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आप सबके। उम्मीद करती हूँ अपने घर में जो है खुशबाश होंगे। और ये देखिए self pemparing ईद से पहले ही मेरी स्टार्ट हो गई थी। मैंने थोड़ा सा सॉल्ट लिया, ग्लिसरीन लिया और खोपरे का तेल लिया और मसाज जो है वो चालू कर दी, क्योंकि पैंडेमिक में ईद मनाना वैसे तो खुशी का बाइस नहीं था, क्योंकि सभी ने जो है अपनों को खोया है। हमारी फैमिली में भी जो है कुछ अपने गुजर गए हैं, लेकिन फिर भी हम जो है स्पाइन ऑफ the family होते हैं, तो हमें देखना पड़ता है कि हमारे घर में बच्चे हैं, बड़े हैं, तो उनकी खुशी जो है हमें देखना पड़ती है। तो इसलिए ईद की self pemparing मैंने अपनी स्टार्ट कर दी थी ताकि घर में थोड़ा सा रौनक का माहौल रहे। और यहाँ पर मैंने आपको अपने हाथ के दो कलर दिखाए हैं, यानी कि जो टैनिंग हो गई थी वो दिखाई है। तो बस उसकी भी रेमेडी जो है मैं प्रीवियस व्लॉग में आपके साथ जो है शेयर कर चुकी हूँ, तो जिनको नहीं पता है वो जाकर व्लॉग देख लें, लिंक जो है मैं दे दूँगी। तो उस व्लॉग में मैंने बताया है कि बिल्कुल सस्ते तरीके से जो है आप अपनी टैनिंग को कैसे रिमूव कर सकते हैं और आप अपने स्किन के जो पीएच बैलेंस को कैसे मेंटेन कर सकते हैं, क्योंकि अगर हमारी स्किन का पीएच बैलेंस ज़रा भी बिगड़ता है तो हमें जो है सफ़र करना पड़ता है, कई प्रॉब्लम्स हमारी स्किन में हो जाती है। और ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, मैंने हाथ को सिर्फ पानी से धोया है, बाकी मॉइस्चर उस पर रहने दिया है और टिश्यू से उसको साफ़ कर लिया और फिर से जो है ग्लिसरीन लगा लिया है ताकि हाथ जो है मेरे चिकने हो जाएँ और सॉफ्ट दिखे, मुलायम दिखे। और आप यकीन जानें मेरी शादी को 12 साल हो चुके हैं, पूरा घर का काम हाथ से करने के बाद, इतने केमिकल यूज़ करने के बाद आज भी मेरी हथेलियों में से पसीना आता है। तो थोड़ा सा टेंशन हो गई थी मुझे भी दूसरों की तरह कि अगर टैनिंग हो जाती है तो हमें थोड़ा सा अजीब लगता है कि हमें ये क्या हो गया। और नेल पेंट पल पेंट लगा लूँ के और रिंग वगैरह पहनकर ये देखिए आपको दिखा रही हूँ। तो ईद जो है इतनी कुछ ख़ास तो इस बार नहीं रही, बस कोशिश ये थी कि अपने आप को मोटिवेटेड रखूँ, अपने आप को एनर्जेटिक रखूँ ताकि ईद वाला दिन जो है अच्छा ही गुजरे। और ऑनलाइन क्लासेस भी थी, बच्चे की भी थी, मेरी भी थी, तो मैंने उसको बिल्कुल भी स्किप नहीं करी और बल्कि मुझे मुनासिब भी नहीं लगा कि स्किप जो है वो करना चाहिए। तो सफाई के बाद जो है एक लोबान की अगरबत्ती घर में रोशन करी और बेहद खुशबू और बड़ा अच्छा माहौल जो है सुबह से स्टार्ट हो गया था। और ये ड्रेस जो है ये मैंने ईद के लिए निकाल के रखी है। दरअसल परचेसिंग तो इस बार कुछ भी नहीं करी और हर साल अब्बा के यहीं से जो है ईद की ड्रेस मेरी आती है और इस बार खुशी भी नहीं थी, तो ये ड्रेस मैंने अपने लिए लेकर रखी थी तो वही मैंने निकाल ली। सोचा कि ईद के दिन जो है नमाज़ वगैरह पढ़ लूँगी ये पहन कर, और ज्वेलरी वगैरह भी निकाली थी कि इस पर क्या सूट करेगा, लेकिन ज्वेलरी तो खैर नहीं पहनी क्योंकि 3-4 घंटे ऑनलाइन क्लासेस चली।
तो उसी में मसरूफ़ थी। फिर बच्चे की क्लासेस हो गई, तो ऐसे करके जो है पूरा होल डे हमारा इसी तरीके से गुजर गया। तो इस पे मैचिंग का मैंने स्टॉल लिया था और ये देखिए बड़ा अच्छा कसब और पर्ल का स्टॉल ये था। दुपट्टा नहीं है लॉन्ग में, लेकिन बहुत अच्छा स्टॉल है। तो ये कॉटन फैब्रिक में मेरा ड्रेस था। मैं इस तरीके के ही ड्रेस वेयर करती हूँ घर में, ताकि अगर आपको कहीं जाना पड़ जाए तो आपने इतना रिस्पेक्टेबल फैब्रिक पहना हो, इतने अच्छे कपड़े आपने पहने हो कि आपको चेंज ना करना पड़े, आप उठें और मार्केट चले जाएं। और वैसे भी जो लोग वर्किंग में रहते हैं वो कुछ इस तरीके के ही जो है ड्रेस वेयर करते हैं। और ये मैं ब्रेसलेट आपको दिखा रही हूँ, अब्बा उमरा करने गए थे तो वहाँ से वो मेरे लिए लेकर आए थे। तो मैंने ये निकाल कर रखी थी कि मैं इस पर से अगर कुछ लगा तो पहनूंगी, लेकिन मन भी नहीं हुआ और वक्त भी नहीं मिला तो मैंने ये नहीं पहनी। पर जो ज़रूरी काम थे वो मैंने जो है अपने ईद वाले दिन ज़रूर निपटाए। डाइट भी जो है वो मद्देनज़र डाइट ही रखी मैंने, इतना कुछ हेवी नहीं खाया, क्योंकि जब मैंने ये ड्रेस ख़रीदा था एक्सेल तो ये मुझे थोड़ा लूज़ था, लेकिन जब मैंने इसको पहना तो ये मुझे थोड़ा और ज़्यादा लूज़ हो गया। तो इससे मैं काफ़ी मोटिवेटेड हो गई, क्योंकि आप ड्रेस तो परचेज़ कर लेते हैं और बहुत अच्छी परचेज़ करते हैं, लेकिन जब आपकी बॉडी शेप में नहीं होती है तो फिर आपको उसको पहनने का मज़ा नहीं आता है। और ये जो सूट आप देख रहे हैं ये अब्बा के घर से आया था, जो कि मुझे सिलवाना था, लेकिन मैंने इसलिए नहीं सिलवाया क्योंकि हमारे यहाँ लॉकडाउन लगा है और मुझे ट्रस्ट नहीं था कि जो टेलर है वो सिलकर इसको दे देगा, तो मैंने इसको जो है सिलाने से मना कर दिया। और इंशाअल्लाह जब तक मैं इसको सिलाऊंगी तो मैं मेरा 1-2 किलो वज़न जो है वो और कम कर चुकी होंगी, और अगर वज़न कम नहीं भी हुआ तो मेरे इंचेस जो है वो तो मैं डेफिनेटली कम कर लूँगी। उसके बाद जब मैं ये सूट सिलाऊंगी तो फिर ये पहनने में बड़ा ही मुझे मज़ा आएगा। तो मेरी कोशिश यही रहती है कि मैं अपनी बॉडी को शेप में ही रखूँ, क्योंकि मेरा 90 किलो वज़न था, अभी जो है वो 68 to 70 रहता है, तो बस उसी को मेंटेन करने में ही मैं लगी रहती हूँ। तो जब मैंने ये वाला मेरा ड्रेस पहना तो ये एक्सेल में था, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा था कि ये बहुत ज़्यादा मुझे लूज़ हो गया है, तो मोटिवेटेड थी इसलिए जो है पूरा दिन डाइट का ख़ास ख्याल रखा। और ये ड्रेसेस जो आप देखने वाले हैं ये साहब की और गुड्डा की है, ये भी अब्बा के ही घर से आई थी। और ये शूज़ भी जो है गुड्डा के हैं, लेकिन ये बड़े आ गए थे तो ये तो नहीं पहने, फिर अब्बा उसको दूसरे दिला कर ले आए थे तो उसने वही पहने थे। तो बस ईद जो है वो बड़ों की तो नहीं होती है, बच्चों की ही होती है। और हम समझते हैं कि ये पैंडेमिक जो है किस तरीके से गुजर रहा है, बच्चे जो है नहीं समझते हैं। तो कोशिश करें कि थोड़ा सा जो है अपने माइंड को सेट रखें, हमें किसी नेगेटिव चीज़ को अपनी तरफ अफर्म नहीं करना है, यानी कि उसको अट्रैक्ट नहीं करना है। जब आप किसी चीज़ के बारे में ज़्यादा सोचते हैं और उसी के बारे में लगातार सोचते रहते हैं तो आप उसको अपनी तरफ आकर्षित करते हैं। ये एक बेसिक रूल है जिससे आप सब चीज़ों को आकर्षित करते हैं, चाहे वो खुशियाँ हों चाहे वो गम हो। तो डेफिनेटली पैंडेमिक है, हमें अपने रब से दुआ करना है कि जो लोग दुनिया से चले गए हैं उनकी मग़फ़िरत हो, उनके अपनों को रब जो है हिम्मत दे ताकि वो उस गम को बर्दाश्त कर पाएँ। और हम जो अल्लाह के फ़ज़ल से बचे हुए हैं, रब हमें हमेशा बचा के रखें और आफत मुसीबत जो है हम पर नहीं आए, लेकिन हमें उस चीज़ को जो है आकर्षित नहीं करना चाहिए। तो ब्रेकफास्ट में मैंने साबूदाने की खिचड़ी बना ली थी और फिर जो है हमें जाना था अम्मा के घर, तो उस दिन हम अम्मा के घर गए थे। लेकिन ये जो क्लिप आप देखने वाले हैं ये नेक्स्ट डे की है कि नेक्स्ट डे भी जो है मैं अम्मा के हाथ की सिवैयाँ खाने उनके घर चली गई थी। और वैसे भी माँ के हाथ की बनी हुई चीज़ें खाने का अपना ही अलग मज़ा होता है। तो जब भी मुझे मौका मिलता है इस तरह के फेस्टिवल्स पे उनके हाथ का कुछ खाने का, तो मैं मौका बिल्कुल नहीं छोड़ती हूँ। तो ये मैं अम्मा के घर चली गई थी। बड़ी यूनिक और आसान सी रेसिपी है, आप देख लीजिए, फिर बात करते हैं।
अब क्या कर रहे हैं आप?
समझ ना, इसको घी डालूंगी ना।
अच्छा, इसमें घी डालेंगे। शीरखुरमा आपने काय काय चीज़ों से बनाया, क्या क्या बनाया?
खोपरा है, इलायची है, खारक है, किशमिश है, बादाम है, काजू है,
और मतलब सारे पिस्ता, सारे ड्राई फ्रूट्स डाले ना?
सारे फ्रूट्स डाले। अब इसे उबाल के अपन घी डाल दो, ज़्यादा उसको हिलाना मत, नहीं तो फिर नरम हो जाएगी।
अच्छा, ऐसा। और उबालने में नमक भी डाला है ना?
नमक डाला थोड़ा सा, क्योंकि अपना हाथ की बनी रहती है उसमें नमक डाला रहता है। ये बाजार की है तो इसमें नमक नहीं रहता है, इसके लिए इसमें नमक डालना पड़ता है अपने को।
अच्छा, इसीलिए। ऐसा। और अब आप इसमें दूध डालोगे, शक्कर और शीरखुरमा।
शक्कर शीरखुरमा ऊपर से डालेंगे, मेरा सेवइयाँ रख देंगे प्याले के अंदर,
ये अब बनाएंगे।
ये प्याले में भर के।
मेरा थोड़ा सा ज़्यादा भरना, मुझे मेरी माँ के हाथ की सिवैयाँ इतनी पसंद है, साल भर में एक बार मैं ज़रूर खाती हूँ। एक ही बार तो खाने को मिलती है साल भर में। वैसे भी वेट रहता है कि अम्मा के हाथ की सिवैयाँ खाना है।
अब तो 12 महीने सभी चीज मिलता हैगा, अपन बना लो खा लो।
हाँ तो खा लो, लेकिन आपके हाथ की नहीं मिलती है ना।
अब तुमको मेरा हाथ की पसंद आएगी, यही बात है।
इसमें शीरखुरमे की रेसिपी आप देख चुके हैं, चैनल पे पोस्ट है, लेकिन फिर भी माँ तो माँ होती है, माँ के हाथ के खाने की बात अलग होती है। देखा, चूड़ियाँ ऐसी पहन रखी है, ऐसे कंगन पहन रखे हैं, और कल तो अम्मा इतनी खूबसूरत लग रही थी, बहुत अच्छी लग रही थी।
हाँ कल तो
पायल खरीदी अम्मा ने और सोने का लोन खरीदा है इस बार, ड्रेस नहीं परचेस करी है। और सिवैयाँ ये वाली है, ये बहुत अच्छी आती है, ये डाल दी है। अब देखिए इस पर दूध डलना है, सिर्फ सिंपल दूध बॉईल करके डालना है और कुछ भी नहीं करना है। सभी कटोरों में दूध डलेगा, फिर इसके ऊपर डलेगी शक्कर।
देखिए इसमें दूध कम लग रहा था उन्होंने
अपने हिसाब से दूध भी डालना है इसमें, अपने हिसाब से ही सभी कुछ करना है, जिसको ज़्यादा चाहिए किसी को कम चाहिए।
जायके के हिसाब से ना। ठीक। और ये बड़ी प्लेट में लेने का रीज़न ये था कि हप्पा नहीं होना चाहिए, मिक्स नहीं होनी चाहिए, थोड़ी सी हवा लगना चाहिए। ये देखिए इसमें इन्होंने शुगर डाली, हस्ब जायका आप शुगर डाल लें, कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन ये है ओरिजिनल तरीका, हम लोगों ने तो वेरिएशंस कर दिए हैं आजकल हमारी मतलब जनरेशन ने तो, लेकिन पुराने वक्तों में इस तरीके से मालवा में जो है सेवैयाँ बना के खाई जाती थी। ये शुगर डाली अम्मा ने। अब अम्मा डालेंगी इसमें शिरखुरमा। शिरखुरमा दरअसल ये होता है, ये देखिए मैं दिखाती हूँ आपको, ये इसको कहते हैं असल शिरखुरमा। सिवैयाँ को शिरखुरमा नहीं कहा जाता है।
तो ये बेहद आसान सी रेसिपी अम्मा ने शेयर करी और ये ऑथेंटिक ओरिजिनल रेसिपी है। और सबसे बड़ी बात, जितनी प्यार से वो बनाकर खिलाती हैं, हर माँ अपने बच्चों को बहुत प्यार से बना के खिलाती है और हर बच्चा अपनी माँ की हर चीज़ को पसंद करता है। तो बस ये रेसिपी इसलिए मेरे दिल के करीब है कि एक साल में एक बार खाने को मिलती है और अम्मा बड़ी प्यार से बना के खिलाती हैं। तो ये सेकंड डे भी मैं गई थी तो ये क्लिप जो है मैंने आपके साथ ऐड कर दिया और इंतहाई इंतहाई मोहब्बत से अब्बा और अम्मा ने बैठ कर ये खिलाया कि ले बेटा खा ले। <laughs> तो खैर बस इस तरीके से ईद जो है वो गुजरी, दुआओं के साथ, थोड़ी सी कोशिशों के साथ कि हम अपने मूड को सही कर सकें, अपनी फैमिली में खुशियाँ जो है वो बरकरार रख सकें। उम्मीद करती हूँ आपको ये व्लॉग अच्छा लगा होगा। तो चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ मैं आपसे मुखातिब होती हूँ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।